दोस्तों नमस्कार, colonel Ajay C Ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 5 नवंबर सन 2023 रविवार। दोस्तों Ajayastromoneyguru विश्व का संभवतः पहला चैनल है जो फंडामेंटल एनालिसिस और इंडियन सिस्टम ऑफ एनालिसिस यानी भारतीय अनुसंधान पद्धति के आधार पर आपको विश्लेषण देता है। दोस्तों याद कीजिए, गेहूं, मक्का, बाजरा और चावल पर यानी ग्रेन्स के ऊपर हमारा अग्रिम अनुमान जो कि सत्य साबित हुआ। आज के एपिसोड में हम बासमती चावल में तेजी के आसार की संभावना व्यक्त कर रहे हैं। गौरतलब है कि ए, सरकार ने चावल अल नीनो का इफेक्ट और कम पैदावार की आशंका को चलते हुए भारतीय चावल पर कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाए थे। सरकार द्वारा बढ़ती महंगाई को देखते हुए गैर बासमती चावल पैराबॉइल्ड पर 20% निर्यात शुल्क लगा दिया गया था। वहीं बासमती प्रजाति के चावलों पर 1200 यूएस डॉलर प्रति टन से कम बेचने पर भी प्रतिबंध लगाया था। लेकिन एसोसिएशन और व्यापारियों के प्रार्थना पर इसको संशोधन संशोधन कर सरकार ने इसको घटाकर 850 डॉलर प्रति टन पर सीमित किया है, जिससे भारतीय चावल का निर्यात अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में कंपिटेबल हो गया है और भारत और इससे चारों तरफ चावल की खरीदारी देखने को मिल रही है। दोस्तों जैसे ही ये सूचना मिली, आपने हमने आपको सबसे पहले आप, आपको अनुमान इसका खबर दी थी और इसके 850 डॉलर होने की संभावना भी सबसे पहले आपको दी थी और उसके बाद चावल के अंदर 200 से 400 रुपये प्रति क्विंटल बढ़ गए हैं। गौरतलब है कि इस बार अल नीनो के प्रभाव में सभी तरह के धान का उत्पादन कम हुआ है। इसको देखते हुए राइस मिलर्स एवं एक्सपोर्टर दोनों ही अब एग्रेसिव बाइंग कर रहे हैं। इसके चलते चावल में तेजी आ गई है और सरकार द्वारा चावल की महंगाई को नियंत्रण करने के लिए बासमती प्रजाति चावल के निर्यात पर जो न्यूनतम प्राइस 1200 डॉलर किया था प्रति टन, उसको 850 डॉलर प्रति टन करने के बाद 1509, 1121 सेला चावल में स्टॉक में भारी तेजी आ गई है। दूसरा एक महत्वपूर्ण कदम ये उठाया गया है कि गैर बासमती चावल जैसे आर एच टेन, पी आर छः सहित विभिन्न तरह के मोटे चावल एवं बासमती प्रजाति के चावल और मध्य वाली क्वालिटी के चावल पर निर्यात में 20% का शुल्क लगा दिया गया है। इसके प्रभाव से गैर बासमती चावल की तेजी को तो विराम लग गया। इससे पहले मोटे चावल के निर्यात पर पहले से ही प्रतिबंध लगा हुआ है। गौरतलब है कि धान की फसल तैयार होने लगी है और यह भी है कि अत्यधिक बरसात और कहीं बाढ़ और कहीं सूखे यानी बरसात के असमान वितरण के चलते धान की फसल को काफ़ी व्यापक प्रभाव पड़ा है, जिससे आने वाला उत्पादन भी कम होने की संभावना है। इसे ध्यान में रखते हुए सरकार द्वारा घरेलू मंडी में आम उपभोक्ताओं को चावल अवेलेबल कराने के लिए ये कदम उठाया गया था।
लेकिन अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में चावल के भाव इतने ऊंचे हैं कि निर्यातक हर भाव पर माल खरीद रहे हैं तथा शरबती चावल में विशेष तेजी आने के समाचार हैं, क्योंकि सेला व स्टीम मिक्सिंग में जाने लगा है और बासमती प्रजाति के सभी धान के भाव मंदे की धारणा थी वह पूरी तरह से अब समाप्त होने की संभावना है। बासमती प्रजाति के चावल 300 से 400 रुपये प्रति क्विंटल और भी तेजी की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। आज भी जो कल 1121 सेला चावल के भाव तिरासी से चौरासी रुपये बोल रहे थे, अब उसके भाव छियासी से सत्तासी रुपये प्रति क्विंटल रह गए हैं हो गए हैं। साथ साथ पंद्रह सौ नौ सेला भी जो छः हज़ार सात सौ रुपये के भाव थे वो भी छः हज़ार नौ सौ और उससे ऊपर के भाव अब बात बताए जा रहे हैं। दोस्तों, चावल एक महत्वपूर्ण कमोडिटी है जो कि विश्व खाद्यान्न के अंदर महत्वपूर्ण रोल अदा करती है और अल नीनो के साथ साथ ग्लोबल स्तर के ऊपर लगभग हर राइस कंज्यूमिंग कंट्री चावल के ऊपर अब विशेष ध्यान दे रहा है और अपनी स्टॉकिंग कर रहा है। और भारत जो विश्व का प्रमुख चावल निर्यातक देश माना जाता है, पूरा विश्व भारत के चावल प्राइसेस के ऊपर नज़र रखता है। गौरतलब है कि चावल में आने वाले समय के अंदर तेजी की संभावनाओं से इनकार नहीं किया जा सकता। दोस्तों, हमने आपको लगभग एक डेढ़ महीने पहले भी आपको यही कहा था कि सरकार द्वारा ये 1200 टन, 1200 डॉलर प्रति टन का जो ये है, इसको नीचे आना ही पड़ेगा क्योंकि ये न्याय संगत नहीं है। क्योंकि पिछले साल पाकिस्तान के चावल की फसल खराब हुई थी और उस खराब होने की वजह से चावल के दाम एकदम से बढ़े थे। लेकिन यदि हम पाँच साल के औसत दाम निकालें तो वो 800 से 900 डॉलर ही बैठते हैं। तो इसको देखते हुए यदि हमारे चावल के भाव लॉजिकली होंगे तो निश्चित रूप से अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों में जो भारत का चावल निर्यात का एक बहुत बड़ा मार्केट है वो बना रहेगा और यदि इसके न्याय संगत भाव नहीं रहेंगे तो इसका फ़ायदा हमारे पड़ोसी देश उठा सकते हैं, जिसमें पाकिस्तान प्रमुख है। दोस्तों, अब आने वाले समय के अंदर चावल के अंदर अभी तेज़ी बन रही है। ये तेज़ी कब तक रहेगी, क्या संभावना है, विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क करें। देखिए, गेहूं के अंदर भी आपको हमने अप्रैल मई में जब भाव बहुत नीचे थे उस वक्त कहा था कि गेहूं में तेज़ी बन रही है। साथ साथ तीन महीने पहले, दो महीने पहले लगातार अपडेट दिए थे कि अक्टूबर महीना गेहूं के लिए निर्णायक हो गया। जब ये भी उसके बावजूद है कि सरकार ने ओपन मार्केट सेल स्कीम के अंदर लगातार गेहूं की बिक्री की और सारे संभव प्रयास किए, उसके बावजूद भी गेहूं की मजबूती बनी रही। साथ साथ चना, उड़द, मूंग, तुअर, इसके ऊपर भी जो हमारे अग्रिम विश्लेषण थे वो सही साबित हुए हैं। मसालों के अंदर जीरा, धनिया, लाल मिर्च, किशमिश, बादाम और मखाने। मखाने के भाव देखिए हमारी क्या विश्लेषण था, किशमिश का हमारा क्या विश्लेषण था, जो लगातार सही साबित हुए हैं। लाल मिर्च में हमारा अनुमान बिल्कुल सही साबित हुआ है। दोस्तों, अधिक जानकारी और विशेष रिपोर्ट के लिए संपर्क करें। All the very best, good luck, happy trading.